दोस्तों आज का जो video रहेगा इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा गले के एक बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनाना। इतना प्यारा डिजाइन है, यदि आप इसको सिंपल Suit में बना दोगे ना तो Suit का लुक ही बदल जाएगा। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको करनी है Kurti की कटिंग। लेकिन कटिंग जैसे हम सिंपल Kurti की करते हैं ना, उसमें आपको थोड़ा सा चेंज करना है। चेंज क्या करना है ये मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से मेरी बात को समझे। ये देखें, आपको यहाँ पर एक निशान नज़र आ रहा होगा, ठीक है, ये वाला जो निशान है ना, ये लगा रखा है मैंने एक इंच की दूरी पर, ये देखें। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, कपड़े को डबल फोल्ड करना है और जिस तरफ से फोल्ड है ना, यानी कि जिधर से बंद है उधर आपको एक इंच की दूरी पर इस तरीके से निशान लगाना है, बिल्कुल सीधा। इसको आप इस तरीके से थोड़ी देर के लिए इस तरीके से इग्नोर कर देंगे। ठीक है, उसके बाद में आपको Kurti के फिटिंग के निशान लगाने, जैसे सिंपल Kurti की कटिंग करते हैं सेम तरीके से आपको कटिंग करनी है। तो आपको सिर्फ एक यही चेंज करना है Kurti के अंदर। ठीक है, अब बात करते हैं गले की कटिंग की कि मैं इसके अंदर कौन सा गला कट करूँगा। ठीक है, ये देखें, आपको इस तरीके से पेस्टिंग या फिर बुकरम लेनी है, इसे ऐसे डबल फोल्ड करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक बिल्कुल सीधा निशान लगाना है। ठीक है, अब जो गले की हम डीपनेस बना रहे हैं उससे आपको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ साढ़े सात, क्योंकि गला मैं सात इंच का बनाऊँगा। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान लगाना है। ठीक है, अब इसके अंदर भी आपको एक चेंज करना है। गले के अंदर चेंज क्या करना है, जितना हम ब्रॉडनेस बनाते हैं ना उससे आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है, यानी कि दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अमूमन हम जो गले की ब्रॉडनेस बनाते हैं वो बनाते हैं पाँच इंच, ठीक है, लेकिन मैं जो डिज़ाइन बनाऊंगा इसमें आपको ब्रॉडनेस चाहिए सात इंच। ठीक है, तो सात का हाफ बनेगा साढ़े तीन। यह निशान लगाने के बाद आपको एक निशान यहाँ पर लगाना है एक इंच की दूरी पर इस तरीके से। ठीक है, अब इन दोनों निशानों को आपस में इस तरीके से मिलावें, ये देखें। ठीक है, बाद में इस निशान से आप कर दें इसकी कटिंग। उसके बाद पौन इंच की दूरी से इसकी कटिंग इस तरीके से करें। तो ये देखें, ये ग्लास गला बन गया है, लेकिन जब इसमें डिजाइन बनेगा ना तो ग्लास की जगह ये बन जाएगा वी शेप में गला। अब इस गले को हम सिंपल कपड़े पर प्रेस की सहायता से, ये देखें, इस तरीके से चिपका देंगे। इसको इस तरीके से रखना है और इसे चिपकाना है और यहाँ से इतनी दूरी से हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से कट करने के बाद इसे इस तरीके से देखें, सिलाई की सहायता से गले को फोल्ड करना है। फिर इसको हम बनाएंगे Kurti के अंदर, लेकिन आपको बनाने से पहले एक चीज़ इसके अंदर चेंज करना है। ये देखें, चेंज क्या करना है, सिंपल तरीके से गला नहीं बनाना। हमने जो निशान लगाया था ना, इस निशान को यहाँ से आपने इंच टेप को रखना है और 11 इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। अब इस निशान पर आपको यहाँ तक सिलाई लगानी है, इसकी फिर बॉक्स प्लेट बनेगी। किस तरीके से बनेगी पहले मैं सिलाई यहाँ तक कंप्लीट कर लेता हूँ। इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद क्या करना है, ये देखें इसका जो लुक है ना इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक बॉक्स प्लेट बनानी है। ये वाला जो एक्स्ट्रा मार्जिन है ना, इसको सिंपली इस तरीके से करना है, ये देखें, ठीक है। और इसको अभी के लिए आप हाथ से ही ऐसे प्रेस कर दें, ये देखें। अब इसका मैं आपको इस साइड से लुक दिखा देता हूँ, ये देखें इस तरीके से इसका लुक आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको एक प्लेट नज़र आ रही होगी, इसके बाद मैं प्रेस कर दूंगा तो एग्जैक्ट डिजाइन जो है बन जाएगा, ठीक है। इसकी प्रेस बाद में करूँगा, पहले मैं इसमें गला बना लेता हूँ, ठीक है। सिंपल तरीके से बनाना है बहुत गला। ये देखें आपको सिलाई दिख रही होगी तो इसका सेंटर है, गले को इस तरीके से रखना है, ये देखें, और ये गले का सेंटर है। यहाँ पर जिस तरीके से हम सिंपल सिंपल गला बनाते हैं ना, सेम तरीके से आपको ये वाला गला बनाना है। तो देखिए सिंपल गले की तरह मैंने गला बना लिया है और इसे प्रेस भी कर लिया है। और जो प्लेट मैंने यहाँ पर डाली थी ना बॉक्स वाली, इसको भी मैंने हल्का सा प्रेस कर लिया है। ये इसका बाहर से लुक है और ये इसका अंदर से लुक है, ठीक है। जब इस तरीके से आप गला बना लेते हो, उसके बाद में आपको क्या करना है, दो पट्टियाँ लेनी, ये देखें इनकी जो लंबाई आपको रखनी है बीस बीस इंच रखनी है, ठीक है। और जो चौड़ाई रखनी है वो आपको रखनी है दो इंच, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, इन दोनों पट्टियों को इस तरीके से फोल्ड करना है हल्का सा, ठीक है, यानी कि ऐसे फोल्ड करना है डबल में, और यहाँ से इसको बिल्कुल माइनर से फोल्ड करना है इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर आपको सिलाई लगानी है, दोनों पट्टियों को ऐसे फोल्ड करना है। उसके बाद मैं अगला प्रोसीजर आपको बताता हूँ। इसी तरीके से पूरी पट्टी को फोल्ड करना है और जो दूसरी वाली पट्टी है उसे भी आपने ऐसे ही फोल्ड करना है। तो देखें दोनों पट्टियाँ मैंने इस तरीके से कंप्लीट कर ली फोल्ड करने के बाद में। उसके बाद में आपको क्या करना है, इसके अंदर डालनी है प्लेटें। प्लेटों की जो दूरी रखनी है आपको वो रखनी है हाफ हाफ इंच। इस तरीके से देखें ऐसे कपड़े को उठाना है और एक प्लेट आपको इस तरीके से डालनी है, यहाँ पर सिलाई लगाओ में, फिर दूसरी प्लेट उठानी है और आपको इसके हाफ इंच की दूरी पर इस तरीके से रखना है, ये देखें। फिर आपको तीसरी प्लेट डालनी है, फिर चौथी प्लेट आपको डालनी है इसमें।
तो ये देखें, इस तरीके से आपको पूरी पट्टी के अंदर प्लेटें डालनी है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, इनका जो डिस्टेंस है ना बिल्कुल बराबर बराबर होना चाहिए। तो इस पूरी पट्टी के अंदर मैं प्लेट डाल लेता हूँ, उसके बाद मैं इस पर भी इसी तरीके से डाल लूँगा। तो देखें, इस तरीके से मैंने दोनों पट्टियों के अंदर प्लेटें डालकर कंप्लीट कर लिया है। अब इनको गले के अंदर लगाना है। लगाना किस तरीके से, ये देखिए बहुत सिंपल है। ये गला है मेरे पास में, इसको इस तरीके से रखना है और जो सिलाई में लगा रखी है ना, इसको जस्ट इसके ऊपर इस तरीके से रखना है, यानी कि सिलाई नज़र नहीं आनी चाहिए। ये जो मतलब प्लेटें डल रही है ना, ये पौना इंच या फिर एक इंच बाहर दिखनी चाहिए, बाकी सब इसके अंदर होना चाहिए। इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है और यहाँ से इसको गले के अंदर इस तरीके से डालना है, फिर इसको इस तरीके से घुमाना है। और जो दूसरी वाली पट्टी है इसको भी सेम इसी तरीके से लगाना है। ये देखें, इसके अंदर इस तरीके से डालना है इसे। तो देखें दोस्तों, डिजाइन बनकर कंप्लीट है। और भी ज़्यादा अच्छा लुक देने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके अंदर इस तरीके से देखें बटन लगा सकते हैं। एक बटन मैं यहाँ पर रख देता हूँ, एक मैं रख देता हूँ ऊपर की साइड, यहाँ पर एक रख देता हूँ मैं सेंटर में। इस तरीके से आप तीन बटन लगा सकते हैं और जैसे ही आप बटन लगाओगे ना तो गले का और भी ज़्यादा प्यारा लुक आ जाएगा। तो दोस्तों आज के video सिर्फ इतना ही था कि वी गले में सुंदर डिजाइन कैसे बना सकते हो। बहुत छोटा सा video था। मैं ummid karta hun video बहुत pasand आया होगा आपको। अगर video pasand आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर कुछ डाउट है तो कमेंट करें, क्योंकि इसी तरह की video मैं मेरे चैनल पर बनाता रहता हूं। अब मैं मिलता हूं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.